तो अलोगा एक से वाप लोग निने सुदा हम बात करने वाल है पोकेमान के एपिसोड नंबर 114 के बारे में तो बुड़े को ज्यादा अलम बिने करते हैं यह कि एपिसोड के स्टाइडिक में आमें दिख्या जाते है कि एच और उसके सारी पोकेमान ट्रेनिंग करें वहाँ अजय कॉड़ेंट जाते हैं और यस अपने गैलरियन पोकेमोन को उन्हें परिपेंट करने वाला और शायद उसे जीत भी जाहूं इसके सारे पोकेमोन सेलिब्रेशन कर रहे और उसे अपनी पावर दिखा रहे गैंगार इंपरनिम पर पास आता है, उसके फ्लेम को टच करता है, और वो रोकेट की तरह ऊड़ी जाता है और तो भी गैंगार को एक टंडर सोक पढ़ता है और उसके मन में गाने बजने लगते हैं वो तंडर्शॉट अटेक किसी और ने लेक्ट्रि वायर ने किया होता है और वहाँ पे गोव और एश पहुच जाते हैं और देख तेट क्या है इलेक्ट्रि वायर के पीछे एश का सबसे तकड़ा वाला रैवल पॉल खड़ा है वो सब एक दूसरे को घुर रहे होते हैं के बारे में पूछता है कि ये खडुसकोन है ऐसका flashback दिखाया जाता है और उसमें Paul उसका दुश्मन था और फिर दोस्त कैसे हो गया ये सब उसे बताता है सिंध कट होता है तो हमें दिखाय जाता है कि गेंगार इफरनेप के साथ ट्रेनिक कर रहा है और उसके साथ Penches मार रह पाहेर, इफरने इसे कुछ करने के लिए क्वेता है, वह वैसा ही करता है, उसके हाथों से फायर रिकनने लगती है, और पीछे से प्रोफेसरों के सब देख रहे थे, और वह कहते की लगता है, गेंगर कुछ नया मूब शीक राए, इसके अलावा एश के सारे नए और पुरा एक शर्त है तु जो मास्टर लास में यूज़ करने वाले वही तीन पोकेमोन तुम मेरे साथ मेरे साथ लेके बैटल करोगे एश कहता है कि ठीक है और वो गेंगर के पास चला जाता है और वहां पर गेंगर आजुबाजु से फ्लेम निकल रही थी और वो नया अटेक सीख च करेंग और फिर प्रोपेशरों केते है कि इंफर्नेट ने उसकी मदद के है और बाकी सारे फायर टाइप पोकेमोन को थेंग यू कहता है वहां फिर बैटल शुरू हो जाती है अपना सबसे पहला पोकेमोन लुकार्यों को चुनता है और पॉल गयरेयों उन दोनों के बैट लुकारियो डवल डीम आटक करता है और हॉड़ बीम से गैर्ड़ॉस उन सब को हीट करते है भी लुकारियो बज़ जाता है और औरहस पर उसका नाम है बुलेट पच्छ और और औरहस लुकारियो पर हईपरीजिट बाइबुट अज़ाएं गार्बार्ण को चुनता है यद्रम दूसरे पर ट्राइगन क्ला ऐसक यूश करते है और याचॉम यूफर है और उसे बहुत घ्राइमजी होता है और उसके बार जाएक को बहुत ही जयादा डामेज्ट होता है और फिर फिर और घ्राइओ चलाग। फ्रेनुक्न जाओंड ऑनक्र जाता होगी इस तरीकंवे चीजर दे राँड़ जीद जाता है captivity बादा चलेगा कि बैटल कॉन जीता है। पॉल मेटाग्रोस को चुनता है। और तभी गोई सोचता है कि पॉल ने हैं तीन पोकेमोन क्यों चुने। और ऐस गाइवा को चुनता है। और अभी लगता है कि गैंगार की कहानी खतम गैंगार अपना रिणग करने नये रिडियो जाता है और मेटवर्स को बेल्ट क्रिक कर देता है भीनगर बblumsh करता है और फिर मेटवर ज्यादान आफे अठाक करता है और कैंगार उसे आसानी से रोग लेता है वो लास्ट शैडो वाला टेक करता है और यही पर मेटाग्रॉस खतम हो जाता है और इस बैटल का विनर एश हो जाता है एश के सारे फायर टैप पोकेमॉट गेंगाश से बहुत ही जादा खुश होते हैं वो वातर पॉल से कहता है कि तुमने तीन पोकेमॉट क्यू चूश के लैंस का गैराडॉस गार्चॉम सिंत्या का और स्टीवन का मेटाग्रॉस पॉल स्माइल करता है और तभी उन सब को पदा चलता है कि पॉल ने एश की अच्छी ट्रेनिंग हो आगे क्लिप बैटल के लिए इसलिए कोई तीन पोकेमॉट चुनता है एश की मौम आती है और एश से बाते करती है और यही पर एपिसोटम होता है